हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel vishal Gautam 783 पर। आज है 28 मई 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 28 मई 2023 के डेली Current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री श्री गिरिराज सिंह ने किस शहर में 50,000 ग्राम पंचायतों में डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए समर्थ अभियान शुरू किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लखनऊ। तो केंद्रीय मंत्री श्री गिरिराज सिंह ने लखनऊ शहर में 50,000 ग्राम पंचायतों में डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए समर्थ अभियान शुरू किया है। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए इस अभियान का उद्देश्य महिलाओं को सशक्त बनाने पर विशेष ध्यान देने के साथ ग्रामीण क्षेत्रों में डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में हुई नीलामी टीपू सुल्तान की तलवार 140 करोड़ की बिकी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्रिटेन। तो ब्रिटेन देश में हुई नीलामी टीपू सुल्तान की तलवार 140 करोड़ की बिकी है। ब्रिटेन में 18वीं सदी के मैसूर के शासक टीपू सुल्तान की बेड चैम्बर तलवार की नीलामी हुई। यह इस सप्ताह हुई इस्लामी एवं भारतीय कला बिक्री में 1.4 करोड़ पाउंड में बिकी है। अब ब्रिटेन जो देश है इसकी राजधानी लंदन है। ब्रिटेन की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं ऋषि सुनक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया की यात्रा के दौरान किस शहर में एक नए वाणिज्य दूतावास का निर्माण करने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्रिस्बेन। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया की यात्रा के दौरान ब्रिस्बेन शहर में एक नए वाणिज्य दूतावास का निर्माण करने की घोषणा की है।
ब्रिस्बेन में वाणिज्य दूतावास स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य ऑस्ट्रेलिया में भारतीय प्रवासियों की लंबे समय से चली आ रही मांग को पूरा करना है। इसकी घोषणा सिडनी के कुडोस बैंक एरिना में प्रधानमंत्री मोदी के संबोधन के दौरान की गई, जिसमें ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथोनी अल्बनीज के साथ पूरे ऑस्ट्रेलिया में 21,000 से अधिक लोगों ने भाग लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप की मोस्ट इनोवेटिव कंपनीज की सूची में किस एकमात्र भारतीय कंपनी को 20वां स्थान मिला है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी टाटा। तो बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप की मोस्ट इनोवेटिव कंपनीज की सूची में टाटा एकमात्र भारतीय कंपनी को 20वां स्थान मिला है। टाटा की स्थापना 1868 में हुई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने ग्रामीण भारत के लिए एक बहुभाषीय एआई चैटबॉट जुगलबंदी को लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए माइक्रोसॉफ्ट। तो माइक्रोसॉफ्ट ने ग्रामीण भारत के लिए एक बहुभाषीय एआई चैटबॉट जुगलबंदी को लॉन्च किया है। माइक्रोसॉफ्ट ने लोकप्रिय मैसेजिंग प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप के माध्यम से सुलभ एक जनरेटिव एआई संचालित बहुभाषी चैटबॉट जुगलबंदी लॉन्च की है। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना 4 अप्रैल 1975 को हुई थी और इसका मुख्यालय रेडमंड, वाशिंगटन, संयुक्त राज्य अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे भारतीय सेना के नए मास्टर जनरल सस्टेनेंस के रूप में नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमरदीप सिंह औजला। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं अमरदीप सिंह औजला। इन्हीं को भारतीय सेना के नए मास्टर जनरल सस्टेनेंस के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में पहला अर्बन क्लाइमेट फिल्म महोत्सव आयोजित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कोलकाता। तो कोलकाता शहर में पहला अर्बन क्लाइमेट फिल्म महोत्सव आयोजित किया जाएगा। शहरी बस्तियों पर जलवायु परिवर्तन के पर्यावरणीय, सामाजिक और आर्थिक प्रभावों के बारे में दर्शकों को जागरूक करने के लिए पहली बार शहरी जलवायु फिल्म महोत्सव का आयोजन न्यू टाउन कोलकाता में 3 से 5 जून तक होने जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी तैयार करने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश। तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी तैयार करने की घोषणा की है।
इसका उद्देश्य राज्य को हरित हाइड्रोजन उत्पादन के लिए एक प्रमुख केंद्र के रूप में स्थापित करना है। हिमाचल प्रदेश के सुरम्य में प्रचुर मात्रा में नवीनीकरणीय ऊर्जा संसाधन है, जिसमें पर्याप्त धूप, पानी और हवा शामिल है, जो इसे हरित हाइड्रोजन पैदा करने के लिए एक आदर्श स्थान बनाते हैं। अब हिमाचल प्रदेश जो राज्य है, इसकी स्थापना 25 जनवरी 1971 को हुई थी। हिमाचल प्रदेश राज्य की दो राजधानियां हैं, शिमला है वो गर्मियों के लिए है और धर्मशाला है वो सर्दियों के लिए है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू और राज्यपाल हैं शिव प्रताप शुक्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भोटो यात्रा उत्सव कहाँ मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नेपाल। तो हाल ही में भोटो यात्रा उत्सव नेपाल देश में मनाया गया है। अब नेपाल जो देश है इसकी राजधानी काठमांडू है। नेपाल की मुद्रा है नेपाली रुपया और नेपाल देश के प्रधानमंत्री हैं पुष्प कमल दहल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मद्रास उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एस वैद्यनाथन। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं एस वैद्यनाथन। इन्हीं को मद्रास उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इयोनिस सरमास को किस देश का कार्यवाहक प्रधानमंत्री चुना गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ग्रीस। तो हाल ही में इयोनिस सरमास को ग्रीस देश का कार्यवाहक प्रधानमंत्री चुना गया है। अब ग्रीस जो देश है इसकी राजधानी एथेंस है, ग्रीस की मुद्रा है यूरो और ग्रीस की प्रधानमंत्री हैं कतेरीना सकेलोपोलोउ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Internet and Mobile Association of India के नए चेयरपर्सन कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हर्ष जैन। तो हाल ही में Internet and Mobile Association of India के नए चेयरपर्सन हर्ष जैन बने हैं। तो प्यारे दोस्तों, कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, किस राज्य में देश का सबसे बड़ा हाई कोर्ट बनाया जा रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए झारखंड। तो झारखंड राज्य में देश का सबसे बड़ा हाई कोर्ट बनाया जा रहा है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।